अस्सलाम वालेकुम। तो हम बनाने जा रहे हैं Patal आलू की सब्ज़ी chana daal के साथ। तो हम chana daal को दो घंटा भिगो के रखे थे और Patal आलू को हम काट लिए हैं। ये मेरा बाकी सामान जिसमें मेरे दो टमाटर हैं, एक चम्मच लहसुन है, सूखा हुआ मसाला, धनिया, जीरा, हल्दी और नमक। तो हम कुकर को चढ़ाए, मेरा कुकर गर्म हो जाए तो फिर हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे और उसके बाद हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। मेरा तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम पचफोरन डालेंगे। इससे पचफोरन से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। देखिए मेरा हाथ से लग करके मेरा पचफोरन थोड़ा गिर गया है, कोई बात नहीं, हम फिर से ऐड कर लेते हैं। मेरा पचफोरन थोड़ा जब चटक गया तो इसमें हम प्याज डाल दिए। ये मेरे एक प्याज है मीडियम साइज़ का, इसको पहले हम अच्छे से लाल कर लेंगे, उसके बाद फिर इसमें हम मसाला डालेंगे। हम इसको प्याज को, टमाटर को पीस के नहीं डाल रहे, इसमें ऐसे ही डाल रहे। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा करना हो तो आप टमाटर पीस के भी दे सकते हैं। और इसमें हम चार मिर्ची ऐड कर रहे हैं। मिर्ची को भी हम ऐसे ही बस हल्का चीरा लगा के डाल रहे हैं, छोटा-छोटा काट के नहीं डाल रहे क्योंकि इससे थोड़ा ज़्यादा तीखा हो जाता है। और इसे गोटा-गोटा डालते हैं तो तीखापन ज़्यादा नहीं रहता है, तो मेरे बच्चे आराम से खा लेते हैं, इसके लिए हम गोटा डालें। आप चाहे तो काट के डाल लीजिएगा। तो मेरा प्याज लाल हो गया है तो इसमें हम डाल रहे हैं चम्मच, ये मेरा एक चम्मच लहसुन है पिसा हुआ। मेरा लहसुन थोड़ा सा भुना जाए तो फिर उसके बाद हम आगे का मसाला को डालेंगे। बस ये मेरा लहसुन थोड़ा भुना गया है, अब हम और मसाला इसमें डालेंगे। तो इसमें अभी हम टमाटर डाल रहे हैं। ये दो टमाटर है, ये छोटे ही छोटा टमाटर है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो दो टमाटर को हम महीन चॉप कर लिए थे। बस ये टमाटर मेरा थोड़ा जब गल जाए तो उसके बाद हम सूखा मसाला डालेंगे। ये Patal और आलू की सब्ज़ी तो अच्छा लगता है, पर उसमें अगर आप थोड़ा सा chana daal ऐड कर देंगे तो इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो ये मेरा सूखा मसाला है जिसमें एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक है। नमक आप अपने हिसाब से डालें। तो फिर हम अच्छे से मसाला को भून लेंगे। उसके बाद फिर हम अब ये मेरा मसाला थोड़ा सट रहा है तो हम पानी डाल दिए हैं। पानी डाल के हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे। ये Patal chana daal बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस chana daal को आप थोड़ा देर फुला के रख दें। हम इसको एक घंटा भिगो के रखे थे। तो हम कलर के लिए थोड़ा कश्मीरी मिर्च डाल रहे हैं। आपको अगर पसंद हो तो डालें, वरना आप इसे स्किप कर दें। कश्मीरी मिर्च डालने से कलर अच्छा आता है तो इसके लिए हम डालते हैं। तो ये मेरा मसाला भुना गया है। उसके बाद हम इसमें फिर Patal और आलू को ऐड करेंगे। बस ये मेरा मसाला अच्छा से भुना रहा है। मेरा एक पाव Patal है, इसमें हम दो मुट्ठी chana daal डाले हैं और उसको हम दो घंटा फुला के रख दिए थे। तो एक पाव Patal में दो मुट्ठी chana daal डाल रहे हैं। आप अपने अकॉर्डिंग बनाएं, आपको जितना डालना। अगर आपका Patal ज़्यादा है तो फिर आप chana daal को भी बढ़ा दें। तो मेरे Patal एक पाव है, उसमें हम आलू डाले हैं दो और दो मुट्ठी chana daal। तो अब chana daal और आलू को, तो chana daal को डाल के इस मसाला में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। ये जब थोड़ा भुना जाएगा तो उसके बाद फिर हम इसमें Patal आलू डालेंगे।
तो हम पटल को भी फ्राई कर ले रहे हैं। ये पटल और आलू को फ्राई करके उसके बाद chana daal और मसाला जो भून के रखे उसमें डालेंगे। हम पटल और आलू को पहले नहीं फ्राई कर पाए क्योंकि जब हम पचफोरन डाल रहे थे कुकर में तो उस टाइम मेरा पचफोरन जो हाथ से लग के गिर गया तो हम अचानक से मतलब प्याज को पहले डाल दिए, वरना उसी में हम पहले आलू पटल को लाल करके निकाल लेते और उसके बाद फिर हम प्याज को लाल करके बाकी मसाला जो भुने chana daal डाले वो काम करते। तो कोई बात नहीं, ऐसे भी चलेगा। तो इसके लिए हम फिर से फ्राई पैन चढ़ा के थोड़ा उसमें तेल दे दिए और पटल आलू को फिर फ्राई कर ले रहे। उसके बाद फिर वो भुना हुआ chana daal और मसाला जो है <clears throat> उसमें हम इसको ऐड कर लेंगे। हो जाएगा, कोई बात नहीं, थोड़ा आगे पीछे हो गया है, चलेगा। तो बस अभी ये मेरा पटल थोड़ा सा अच्छा से कलर आ जाए, थोड़ा लाल लाल हो जाए, क्योंकि उसको डायरेक्ट काट के ऐसे डालेंगे तो थोड़ा सा वो मतलब पटल का हरियान सा स्मेल आता है। <clears throat> तो पटल की सब्ज़ी तो कलहर के ही बनाते हैं। तो इसके लिए पटल आलू मेरा कलहर आ गया है। अब इसको हम देखिए ये chana daal और मसाला जो भुना हुआ मेरा उसमें ऐड कर देंगे। ये बहुत सिंपल सा रेसिपी है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं लगता है, पर ये खाने में बहुत टेस्टी होता है। और chana daal, आलू, पटल सब मिला दिए तो ये थोड़ा थोड़ा ये में क्वांटिटी बन बढ़ के मतलब ज़्यादा हो जाता है। तो बस मेरा 250 ग्राम पटल है और दो आलू है, दो मुट्ठी chana daal, उसी में मेरा अच्छा सब्ज़ी बढ़ के बन गया। तो अब ये भुना गया तो इसमें हम कसूरी मेथी डाल दिए हैं। बस इसको एक दो मिनट भुनने के बाद इसको हम सीटी लगा देंगे। तो ये chana daal है तो chana daal की वजह से तो इसमें थोड़ा सा मतलब पानी डालना होगा। इसे तो इसको फुलाए हुए हैं तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा गलने में, मगर chana daal है तो उसमें तो थोड़ा पानी ज़्यादा देना होगा। तो इसके लिए हम एक गिलास पानी डाले हैं। ये बहुत सीरा सीरा वाला नहीं रहेगा, मतलब थोड़ा सा लटपट रहेगा, हल्का ग्रेवी रहेगा, जिसको हम रोटी के साथ आराम से खा सकते हैं। तो देखिए इसमें हम एक गिलास पानी दिए हैं और थोड़ा सा कम लगा तो चलाने के बाद हम थोड़ा सा और पानी दे दिए, मतलब एक गिलास और थोड़ा सा बस। तो इसको देखिए हम इसमें हम चार सीटी लगाए हैं ताकि मेरा chana daal अच्छे से गल जाए। तो चार सीटी के बाद मेरा ये सब्ज़ी बन के तैयार हो गया है। तो ये रोटी चावल सबके साथ अच्छा लगता है, आपको जैसा पसंद हो आप उसके साथ खाएं। देखिए बन के मेरा रेडी हो गया, मेरा chana daal भी कितना अच्छा से गल गया है। तो बस अभी मेरे तरफ रेसिपी रेडी है। आपको कैसा लगा?
अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।